हेलो दोस्तों, मैं हूं Amitoj Singh और आपका स्वागत है modern office skills YouTube channel में। इस चैनल में हम आपसे बात करेंगे कि आजकल के मॉडर्न ऑफिसेस में किस तरह की स्किल्स की रिक्वायरमेंट होती है, कौन-कौन सी स्किल्स इंपॉर्टेंट हैं, उन सब के बारे में हम बात करेंगे। बेसिक कंप्यूटर लिटरेसी स्किल्स हो गई, ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स हो गई, strategic planning and scheduling skills हो गई, time management, verbal and written communication skills and etcetera etcetera. We will start with computer skills and उसके बाद वन बाय वन हम और भी वीडियोस आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तो आज की वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं Microsoft Excel. One by one हम इसको डिटेल में कवर करेंगे और आज की जो वीडियो है वो Microsoft Excel की introduction के साथ हम शुरू करने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों, एक्सेल सीखना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि एक्सेल एप्लीकेशन को स्टार्ट कहाँ से करते हैं। हमारे पास विंडोज़ में ऑल प्रोग्राम्स और स्टार्ट का बटन आ रहा होता है, उस पर क्लिक करने के बाद आपको ये ड्रॉप डाउन करने से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नाम का फोल्डर मिल जाएगा और अदरवाइज़ आपको ये यहाँ पे एज ए शॉर्टकट और आइकन भी नज़र आ जाएगा। तो इस पर क्लिक करने से आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं। इसको स्टार्ट करने के और भी बहुत सारे तरीके हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप इसको यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं और आपके डेस्कटॉप पे ऑलरेडी अगर कोई आइकन बना हुआ है, शॉर्टकट बना हुआ है, तो उससे भी आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कि जब हमने एप्लीकेशन को स्टार्ट कर दिया है तो उसके बाद यहाँ पे क्या नज़र आता है। तो सबसे पहले ये हमें सेलेक्ट करने को पूछ रहा है कि हमने एक ब्लैंक वर्कबुक और खाली शीट स्टार्ट करनी है और हमारे पास कोई ऑलरेडी जिस पे हम काम कर रहे हैं तो उससे भी हम एक फ़ाइल एक्सेल में स्टार्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो नए लेटेस्ट वर्जन्स में उनमें बहुत सारी अच्छी ऑप्शंस हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे टेम्पलेट्स आ रहा है, हमने कोई ख़ास तरह का काम करना है, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इन टेम्पलेट्स को यूज़ कर सकते हैं। ये टेम्पलेट्स ऑनलाइन अवेलेबल होती हैं, कुछ हमारे जो सॉफ्टवेयर है उसमें इनबिल्ट होती हैं और आप इनको यहाँ से सर्च करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। सो ये डायरेक्टली जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की वेबसाइट से हमारे पास यहाँ पे बहुत सारी ऑप्शंस अवेलेबल होती हैं, तो यहाँ पे हम अपना टाइम सेविंग के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। शुरुआती दौर में हम एक नई फाइल से शुरुआत करते हैं दोस्तों। सो हम ब्लैंक वर्कबुक को सिलेक्ट करते हैं तो हमारे पास इस तरह से जो लैंडिंग पेज है Microsoft Excel एप्लीकेशन का, ठीक है, वो हमारे पास सामने नज़र आता है। तो हम स्टेप बाय स्टेप इसमें जाएंगे दोस्तों।
दोस्तों, जब हम नई फ़ाइल खोलते हैं तो हमारे पास ये व्यू नज़र आता है। इसमें हम देख रहे हैं कि ऊपर एक रिबन है, इसको हम एक्सेल रिबन बोलते हैं। एक्सेल रिबन में हमारे पास बहुत सारे सब रिबन्स हैं, सब टैब्स बोल सकते हैं। इस हर टैब में एक अलग तरह की कमांड्स को इकट्ठा दिया गया होता है। फॉर एग्जांपल हमारे पास अगर डेटा रिलेटेड कमांड्स हैं तो वो एक साथ दी हुई होती हैं और फार्मूलाज हैं तो वो अलग से हैं और होम में बहुत सारी फॉर्मेटिंग की ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट जो हमारे पास वीडियोस आएँगी वन बाय वन, तो हम पहले सबसे पहले इंट्रोडक्शन में बात करेंगे और फिर उसके बाद एक एक टैब को एक एक वीडियो में डिस्कस करेंगे और उसमें जितनी भी हमारे पास कमांड्स दी गई हैं उनको हम वन बाय वन डिटेल में डिस्कस करेंगे विद एग्जांपल। और साथ साथ मैं आपको दोस्तों कुछ प्रैक्टिस के लिए वर्कशीट्स भी देता रहूँगा, आपको असाइनमेंट्स भी मिलेंगी। बहुत सारे लोग कहते हैं कि एक घंटे में, डेढ़ घंटे में आप एक्सेल सीख सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये प्रैक्टिस पे बेस्ड है। अगर आप इसको जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा ये आपको अच्छे से याद रहेगा। हमारे पास जो नई फाइल खुलती है इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं। यहाँ पे जूम की ऑप्शन है तो हम इसको यहाँ पे जूम इन करके आपको अच्छी तरह से नज़र आएगा। ये जो हमारे पास शीट नज़र आ रही है इसको हम बोलते हैं वर्कबुक, राइट। सो एक वर्कबुक में बहुत सारी शीट्स होती हैं। शीट वन नज़र आ रही है यहाँ पे, शीट इसमें शीट्स हम ऐड कर सकते हैं और उनको रीनेम भी किया जा सकता है। सो हम इसको रीनेम कर देते हैं, राइट। सो टेस्ट अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इसको रीनेम कर सकते हैं। सो हमारे पास यहाँ पे देखते हैं कि एक शीट में कॉलम्स बने हुए हैं, column A B C D E F G and so on. So काफ़ी सारे कॉलम्स होते हैं और इस साइड पे हमारे पास रोज़ आ रही हैं वन टू थ्री फोर फाइव। जो लेटेस्ट हमारे वर्जन्स हैं उसमें ये जो संख्या है इनकी वो काफ़ी बड़ी है। नंबर ऑफ़ रोज़ इसमें बहुत सारी ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जो हमारे मेरे पास जो लेटेस्ट 2016 का जो वर्जन है इसमें 10 लाख से ऊपर की वो यहाँ पे हम काम कर सकते हैं। That is more than sufficient to accomplish any task on Excel. So हमारे पास ये बेसिक लेआउट है एक शीट का। हमारे पास जो ऑलरेडी यहाँ पे जो सिलेक्टेड सेल है इसको हम बोलते हैं एक्टिव सेल। और एक्टिव सेल को अगर हमने बताना हो कि ये कौन सा सेल है, इसको कैसे बताते हैं, इसका नाम क्या है, तो हम इसको कॉलम और रो के कॉम्बिनेशन से बताते हैं दोस्तों। तो कॉलम हमारा यहाँ पे कौन सा है, कॉलम सी, और रो नंबर है यहाँ पे फाइव। सो यहाँ पे हमें ऑलरेडी यहाँ पे शो भी हो रहा है क्योंकि ये हाईलाइट हो रहे हैं। और यहाँ पे हमारे पास एड्रेस बार है यहाँ पे जो नज़र आ रहा है। So C five is the cell address और सेल नेम, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हमारे पास इसके बिल्कुल साथ यहाँ पे फॉर्मूला बार है। अगर हम इस सेल में कोई भी फॉर्मूला टाइप करते हैं तो वो जो फॉर्मूला है वो यहाँ हमें यहाँ पे शो होगा। फॉर एग्जांपल हम इसमें एक सिंपल प्लस का फॉर्मूला ऐड करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये फॉर्मूला हमें नज़र भी आ रहा है फॉर्मूला बार में और यहाँ पे उस सेल में हमारे पास इसकी आउटपुट नज़र आ रही है। दोस्तों, जब हम आगे जाकर फॉर्मूला अप्लाई करने की बात करेंगे, न्यू फॉर्मूलाज यहाँ पे टाइप करेंगे, लगाने की बात करेंगे, तो इस चीज़ की बेसिक अंडरस्टैंडिंग हमें ज़रूरी है कि हमें पता होना चाहिए कि किसी सेल को बताते कैसे हैं, उसका नाम क्या होता है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो हाईलाइटेड सेल है तो उसका नाम है सी सेवन। नेक्स्ट हम दोस्तों बात करते हैं नेविगेशन की। नेविगेशन का मतलब होता है कि एक्सेल एनवायरनमेंट में एक सेल से दूसरे सेल में कैसे जाना है, एक जगह से दूसरी जगह के मूव कैसे होना है, तो उसके लिए हमारे पास बहुत सारी ऑप्शंस हैं। एक बात मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे कि जितने भी काम हम एक्सेल में करते हैं, इनफैक्ट जितने भी काम हम विंडोज़ में करते हैं, तो उनको, उन सब कामों को, ठीक, उन सब एक्शंस को हम कीबोर्ड की सहायता से भी कर सकते हैं। दोस्तों एक्सेल में बेसिकली हम डेटा पे काम करते हैं, तो इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हमारे कीबोर्ड पे ऊपर हमारी जो कमांड है बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो इसलिए अगर हम बार बार माउस टच करेंगे और उसके बाद कीबोर्ड पे कुछ टाइप करेंगे तो उससे हमारी जो एफिशिएंसी है और स्पीड है वो कम हो जाती है। सो ये बहुत ज़रूरी है कि एक्सेल के जितने भी शॉर्टकट्स हैं, जितने भी हम काम माउस से कर सकते हैं वो हम कीबोर्ड से भी कर सकते, कर सकते हैं। तो वो मैं साथ साथ आपको डिस्प्ले पे भी जो शॉर्टकट्स हैं वो आपको डिस्प्ले पे भी आते रहेंगे साथ साथ, वो आपको मैं जानकारी देता रहूँगा। और उसके साथ साथ मैं आपको एक शॉर्टकट का जो हमारे पास कॉम्प्रिहेंसिव डिटेल लिस्ट है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा। अब शुरू करते हैं नेविगेशन के लिए। सो, सबसे पहले हम क्या काम करते हैं कि एक सैम्पल डेटा जो हमारे पास है वो यहाँ पे लेके आते हैं। तो जितने भी हम नेविगेशन के टूल्स की बात करेंगे, शॉर्टकट्स की बात करेंगे, वो सब हम उस पर अप्लाई करके देखेंगे और साथ-साथ आप भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि मैंने वो डिस्क्रिप्शन में आपको फाइल दे रखी है जिस पे आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। दोस्तों ये हमारे पास एक सैम्पल डेटा है। सैम्पल डेटा में हमने कुछ ऑर्डर्स की डिटेल डाली हुई है। एक कंपनी के कुछ ऑर्डर्स हैं जिस पे हम काम कर सकते हैं। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों कि एक सेल से दूसरे सेल पे सबसे ईजिली हम कैसे मूव कर सकते हैं। तो आपके कीबोर्ड पे कुछ एरोज़ के निशान बने हुए, तीर के निशान बने हुए हैं, अप डाउन लेफ़्ट राइट। उन एरोज़ को प्रेस करके जिस डायरेक्शन में आप जाना चाहते हो उस डायरेक्शन में आप मूव कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक सेल से दूसरे सेल पे जा सकते हैं। दोस्तों दोस्तों हमने यहाँ पे बात की थी कि एक वर्कबुक में काफ़ी सारी शीट्स हो सकती हैं। तो यहाँ पे टेस्ट है, शीट टू है, शीट थ्री है। तो एक शीट से दूसरी शीट पे जाने के लिए हमारे पास यहाँ पे कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है, तो हमारे पास control page up and down के बटन्स हैं। तो इन दोनों को इकट्ठा प्रेस करके पेज अप, अगर आप आगे जाना चाहते हो तो पेज डाउन प्रेस कर सकते हो और आप पीछे जाना चाहते हो तो पेज अप प्रेस कर सकते हो। दोनों को प्रेस करके आप एक शीट से दूसरी शीट में ईजिली मूव कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, जब हम नेविगेट करते हैं तो हमारे पास वन बाय वन एक से एक बार प्रेस करने से एक सेल में हम मूव करते हैं। मान लीजिए हमारे पास डेटा काफ़ी बड़ा है, 200-300 लाइनें हैं, तो ईजिली डेटा के एंड में कैसे जाना है, तो उसके लिए हमारे पास क्या शॉर्टकट है। सो हम कंट्रोल प्रेस करने के बाद अप डाउन लेफ्ट राइट जिस डायरेक्शन में भी आप मूव करना चाहते हैं तो एंड ऑफ द डेटा पे आप मूव कर सकते हैं, जहाँ पे डेटा ख़त्म होता है। हम कंट्रोल प्रेस करते हैं, साथ में डाउन एरो प्रेस करते हैं, तो आप डेटा के बिल्कुल एंड पे चले जाते हैं। और कई बार हमारी माउस भी उस तरीके से अच्छे से काम नहीं करती, स्क्रॉल डाउन करना कई बार मुश्किल हो जाता है, तो उस, इस तरीके से हम ईज़िली एक सेल से डेटा के एंड तक कहीं भी किसी भी जगह से बिल्कुल एंड तक जा सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों कि डेटा को हमने सेलेक्ट करना होता है। सेल्स हमारे पास ऑलरेडी हैं, हमने कुछ टाइप किया हुआ है या हमने कहीं से कॉपी पेस्ट करा है। तो सबसे पहला काम क्या होता है कि हमने उस डेटा को, उस सेल को सिलेक्ट करना होता है। सिलेक्ट करने के बाद उसको हम कॉपी पेस्ट करते हैं, जो मोस्ट ऑफ द टाइम हम करते हैं, या उसमें फॉर्मूला लगाना है या उस पर एडिटिंग करनी है। सो हमें एफिशिएंटली डेटा को सिलेक्ट करना ज़रूर आना चाहिए। तो उसके लिए हमारे पास काफ़ी सारे शॉर्टकट्स हैं कीबोर्ड के ऊपर। अगर हम शुरुआती दौर में ही इन कीबोर्ड शॉर्टकट्स को प्रैक्टिस करते रहेंगे तो हमें आगे परेशानी नहीं आएगी और हमारी स्पीड भी बहुत अच्छी रहेगी। सेल को सिलेक्ट करने का सबसे आसान तरीका क्या है दोस्तों, शिफ्ट और up down left right arrow जिस डायरेक्शन में भी आप करना चाहते हैं उसमें कर सकते हैं। उसी तरह से हमने बात की थी कि shift up down left right एक बार प्रेस करने से एक सेल ही सिलेक्ट होता है और नीचे तक होता जाता है। बट अगर डेटा बहुत ज़्यादा है, ठीक है, 300, 400, हज़ार लाइनें हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो उसके लिए हमारे पास शॉर्टकट क्या है इसका, हम कंट्रोल और शिफ्ट इकट्ठा प्रेस करके डाउन एरो प्रेस करेंगे तो एंड तक जहाँ तक डेटा है हमारे पास तो वहाँ तक जो सेल्स हैं वो सिलेक्ट हो जाएंगे। जिस डायरेक्शन में आप करना चाहते हो उस डायरेक्शन में हो जाएंगे। आप देख रहे हैं कि हमने दो स्ट्रोक्स में control shift down arrow and left arrow, दो स्ट्रोक्स में हमने ये पूरे का पूरा जो डेटा है वो अच्छे तरीके से सिलेक्ट कर लिया है। किसी जगह पे दोस्तों आपको लगता है कि पूरे का पूरा कॉलम हमें सेलेक्ट करने की ज़रूरत है, तो हमारे पास बहुत अच्छी शॉर्टकट है, कंट्रोल एंड स्पेस बार इकट्ठा प्रेस करने से आप जहाँ पे आपका कर्सर है, जहाँ जो एक्टिव सेल है वहाँ का जो पूरा का पूरा कॉलम है वो आपका सिलेक्ट हो जाएगा। उसी तरह से किसी जगह पे आपको लगता है कि पूरी पूरी रो हमें सेलेक्ट करने की ज़रूरत है, तो उस पे उसके लिए हमारे पास एक अच्छा शॉर्टकट है, shift and space bar press करने से आप पूरी की पूरी जो रो है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। किसी जगह पे आपको लगता है कि पूरे का पूरा जो डेटा है तो वो सिलेक्ट करना है तो हमारे पास एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है जो विंडोज़ में हर जगह एप्लीकेबल है। कंट्रोल ए से आप पूरे का पूरा जो हमारा डेटा है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। हाँ, एक बात का ध्यान रखना दोस्तों कि जब हम कंट्रोल ए प्रेस करते हैं तो पूरी की पूरी शीट सेलेक्ट हो जाती है, वो हमें नहीं चाहिए, हमें सिर्फ डेटा चाहिए होता है। तो उसके लिए हमें बहुत ज़रूरी है कि हम सिर्फ डेटा को सिलेक्ट करें। उसके लिए हमारे पास बहुत अच्छा शॉर्टकट्स हैं, control shift down arrow and left right, जिस डायरेक्शन में भी आप सिलेक्ट करना चाहते हैं आप सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं कि हमारे पास जो कॉलम्स हैं और रोज़ हैं उनकी हाइट और विड्थ को कैसे एडजस्ट करते हैं। हमारे पास यहाँ पे बहुत सारी ऑप्शंस हैं इनको एडजस्ट करने के लिए। तो सबसे पहले तो हम यहाँ से इनको ड्रैग करके कॉलम्स को उनकी जो विड्थ है, उनकी जो चौड़ाई है, उनको चेंज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। इन सबको इकट्ठा सेलेक्ट करने से, हाँ, एक मैं आपको बताना भूल गया कि अगर आप किसी कॉलम के नाम पे क्लिक करेंगे आप, ठीक है, राइट, तो वो पूरा का पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाता है। और इसी तरह से सिलेक्ट प्रेस करते हुए अगर आप इसको इस तरह से ड्रैग करते जाएंगे तो जितने कॉलम सेलेक्ट होते जाएंगे वो उन पे आप कोई भी काम कर सकते हैं। सो ये भी एक इफ़ेक्टिव तरीका है सिलेक्ट करने का। हम बात कर रहे थे दोस्तों कि जो हमारे कॉलम्स और रोज़ हैं उनकी हाइट और विड्थ है उसको एडजस्ट कैसे करना है। तो एक बहुत सिंपल टास्क है हमारे पास यहाँ पे। यहाँ पे जो इसकी डिवाइडर लाइन आती है उसको हम ड्रैग करके, ड्रैग करने से इसकी जो विड्थ है उसको एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। बहुत अच्छी ऑप्शन है। उसी तरह से दोस्तों जो हमारे पास रोज़ हैं उनकी हाइट को भी बढ़ाया और घटाया जा सकता है इस तरीके से। हमारे पास दोस्तों यहाँ पे ऑटो एडजस्ट की ऑप्शन भी है, ये बहुत बढ़िया ऑप्शन है। जब हम बात करते हैं एक्सेल में हमारे डेटा को अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करने के लिए तो ऑटो एडजस्ट है वो सबसे बढ़िया काम करता है। होता क्या है कि बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारे कॉलम्स हैं उनकी जो विड्थ है, चौड़ाई है, वो एक सा एक समान होती है। उसको हमने हर कॉलम के हिसाब से सेट करना पड़ता है। कई बार कॉलम्स ज़्यादा होते हैं तो उस चीज़ को आ, हम कैसे ठीक कर सकते हैं। ऑटो एडजस्ट के लिए हम उन कॉलम्स को सिलेक्ट कर लेते हैं, राइट, और किसी एक के डिवीज़न बार पे जाके हम डबल क्लिक करते हैं, जाकर डबल क्लिक करते हैं तो आप देखिए क्या हुआ है, ये पूरा का पूरा जो डेटा है ऑटो एडजस्ट हो चुका है। और ऑटो एडजस्ट में देखा आपने कि जिस कॉलम को जितनी जगह चाहिए उतनी जगह ऑटोमेटिकली उसको दी जा चुकी है। और ये भी ये ध्यान रखा गया है कि किसी भी कॉलम में कोई टेक्स्ट है जो उसमें डेटा है वो हाइड ना हो, प्रॉपरली डिस्प्ले होना चाहिए। मैं एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, कॉलम्स को सिलेक्ट करना है, राइट, और किसी भी कॉलम की जो पार्टीशन की लाइन होती है उस पर जा, उस पर हमने डबल क्लिक करना है। हमारा जो डेटा है वो कंप्लीट जो डेटा है वो ऑटो एडजस्ट हो जाएगा ताकि पूरे का पूरा डेटा जिस कॉलम को जितनी जगह चाहिए सारा का डेटा कंप्लीट डेटा जो है वो अच्छे तरह से हमें नज़र आए। आगे बात करते हैं दोस्तों कि एक कॉलम और रो को एक वर्कशीट में कैसे इंसर्ट करना है, राइट। यहाँ पे हमने जो सैंपल डेटा है हमारे पास A B C D right columns हैं। हम चाहते हैं कि इस कॉलम से पहले हमारे पास एक और कॉलम जो है वो इंसर्ट हो जाए। उसके लिए हम क्या करते हैं, हम इस कॉलम को सिलेक्ट करते हैं और राइट क्लिक करते हैं। यहाँ पे इंसर्ट की ऑप्शन आ रही है। जैसे हम इसको प्रेस करेंगे हमारे पास एक और कॉलम है जो इसके लेफ़्ट साइड पे वो ऐड हो जाएगा, राइट। और इसी तरह से हम रो इंसर्ट करना चाहते हैं कहीं पे भी तो वहाँ पे हम रो इंसर्ट कर सकते हैं। ऐसे लेफ़्ट क्लिक करने के बाद आप इंसर्ट पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे एक रो भी इंसर्ट हो जाएगी। दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम वन बाय वन जो हमारे पास ऊपर ऑप्शंस आ रही हैं वो हम पूरी की पूरी डिस्कस करेंगे।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you so much.